डियर स्टूडेंट्स, अब मैं आती हूँ टेंथ वन लेटर पर, ठीक है। अंग्रेजी वर्णमाला माला का दसवां जो अक्षर होता है वो जे होता है। ये कैपिटल जे है, ये स्मॉल जे है। जो इसका उच्चारण होता है वो जे होता है, जौ में एक ही मात्रा और आवाज़ निकलती है जौ की, ठीक है। और आवाज़ जो निकलती है इसकी, ये जौ की आवाज़ निकलती है, जैसे जोक, ठीक। और हम जैसे कहते हैं जे ओ के ई जोक, ठीक। अब इसका उपयोग जोक रिफ्रेश और माइंड, जोक क्या करते हैं, हमारे माइंड को रिफ्रेश करते हैं। अब ग्यारहवें अक्षर पर चलेंगे जो के है, ठीक, के है। और इसका जो उच्चारण होता है क में एक ही मात्रा के, के होता है और आवाज़ निकलती है इसकी क की, ठीक। आवाज़ किसकी निकलती है, क की निकलती है। अगर हम इसका वर्ड बनाएं तो किक कुछ भी हो सकता है के से, जैसे किक, मैंने किक बनाया तो आप कुछ भी बना सकते हैं, K I C K, kick the ball, ठीक है। सिंपल सा मैंने सेंटेंस बनाया यहाँ पर, किक द बॉल, ठीक। अब इससे आगे चलते हैं, बारहवें अक्षर पर चल-, चलते हैं, ये है एल, ठीक है। ये अक्षर क्या है, अंग्रेजी का बारहवां अक्षर है और इसको बोलते हैं एल। और कई यहाँ पर वही चीज़ अपनाते हैं कई विद्यार्थी, इनको बोलते हैं यल यम यन, ठीक है। नहीं, वो गलत है, इसको एल बोलो, एम बोलो, एन बोलो, ठीक है। अब एल का जो उच्चारण होता है वो एल, इसको एल कहते हैं, लेकिन इसका जो उच्चारण होता है ये लॉ से होता है। आवाज़ किसकी निकलती है, लॉ की निकलती है। कहेंगे इसको एल बोलेंगे और इसकी साउंड क्या निकलेगी, आवाज़ क्या निकल निकलेगी, लॉ से रिलेटेड निकलेगी, जैसे लेटर, ठीक है। जैसे ये क्या है, लेटर है। और इसका मैंने सेंटेंस बनाया, I will write a letter, मैं एक पत्र लिखूंगा या लिखूंगी, जो भी आप कहते हैं, ठीक है। ये एम है, तेरहवां लेटर है इंग्लिश लैंग्वेज का, ठीक है। इंग्लिश जो अल्फ़ाबेट है वो तेरहवां लेटर है उसका। ये कैपिटल एम है, एक ये स्मॉल एम है। इसका उच्चारण एम होता है, यम नहीं होता है। आवाज़ निकलती है मौ की, ठीक है। आवाज़ किसकी निकलती है, मौ की, जैसे man, M A N man, ठीक है। और मैन इज अ पावरफुल, आदमी क्या है, शक्तिशाली है, ठीक है। मैन इज अ पावरफुल। अब चौदहवें लेटर पर, फोर्टीन्थ लेटर पर आपको लेकर के जाती हूँ एन, जिसको हम एन कहते हैं। ये कैपिटल है, ये स्मॉल है। इसका जो उच्चारण होता है वो एन होता है। अ आ ई ई ए, ए के साथ नौ लगाएंगे एन। आवाज़ किसकी निकलेगी? नौ की निकलेगी। ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा, आवाज़ नौ की निकलेगी। जैसे N O S E nose, ठीक, या एन ओ टी नॉट, सब में नौ की साउंड आएगी। अब मैंने सेंटेंस बिल्कुल छोटा सा बनाया है क्योंकि इनिशियल ये वीडियो है, इसलिए छोटे छोटे सेंटेंस बनाए हैं। Nose is a main part, नाक क्या है? महत्वपूर्ण अंग है। ठीक, अब पंद्रहवें फिफ्टींथ लेटर है इंग्लिश अल्फ़ाबेट का, वो ओ है। ठीक है, इसको ओ बोलते हैं। ओ, औ से पहले जो ओ आता है हिंदी वर्णमाला में, उसको इसको बोलते हैं ओ। ठीक है, और आवाज़ किसकी निकलती है? आ की निकलती है। आवाज़ किसकी निकलती है? आ की निकलती है। ये आ की आवाज़ निक-, निकलती है। जैसे आ की आवाज़ ओ you are, जैसे ये ओ you are है, क्या हो गया? अवर हो गया। ठीक, और दिस इज आवर राइट, ये हमारा अधिकार है। अब सोलहवां जो लेटर है, अक्षर है इंग्लिश अल्फ़ाबेट का, इंग्लिश वर्णमाला का, वो पी है। ठीक, ये कैपिटल पी है, ये स्मॉल पी है, और इसकी जो अक्षर इसको कहते हैं पी। ठीक है, प में बड़ी की मात्रा और आवाज़ क्या निकलेगी? प की आवाज़ आएगी। ठीक है, बोलेंगे तो पी। इस अक्षर को अगर हम सिंगल बोलेंगे, इन अक्षरों को जो भी मैं ये आपको बता रही हूँ, इनकी साउंड कैसे आती है करके बता रही हूँ, तो ये सब क्या हैं, मैं ये सिंगल अगर बोले जाते हैं तो इनकी आवाज़ ये आती है। ठीक, और अगर ये हम वर्ड के साथ इसको बोलते हैं तो इनकी आवाज़ इससे रिलेटेड होगी। जैसे सिंगल के को बोलेंगे तो इसको के बोलेंगे सिंगल। अगर इसको, इसका हम वर्ड बनाएंगे तो आवाज़ किसकी आएगी? कौ की आएगी। ऐसे सिंगल सिंगल अगर हम इनको बोलेंगे तो ये बोलेंगे, अगर हम इनका वर्ड बनाएंगे तो इनकी जो आवाज़ आएगी ये बोलेंगे, शब्द बनाएंगे तो ये बन जाएंगे, और उपयोग करेंगे तो ऐसे करेंगे। ठीक, अब आगे लिए चलती हूँ।
पी में, पी जो है सोलहवां लेटर है और इसकी जो, इसको क्या बोलते क्या है, इसको कहते क्या है, पौ में बड़ी की मात्रा। आवाज़ किसकी आएगी? पौ की आएगी। जैसे इसका वर्ड बनाएंगे P O S T post, ठीक है, P O S T post. This is my first post. Post, post मतलब कुछ लिख करके कहीं भेजना, इसको भी पोस्ट कहते हैं। This is my first post.